Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class6science chapter2 separationofsubstances का नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है howwillyouseparateironfillings, ammonium chloride and sand from theirmixture. तो इस क्वेश्चन का मतलब है हाउ यानी कि कैसे, विल यू यानी कि आप, separate करोगे, अलग अलग करोगे, किस किस को, iron fillings यानी कि जो लोहा का चूरा होता है उसको हम बोलते हैं iron fillings, ammonium chloride और सैंड यानी कि रेत को आप अलग कैसे कैसे करोगे, separate कैसे करोगे उसके मिक्सचर से। तो कुल मिला के ये तीन चीजों का मिक्सचर है, iron fillings, ammonium chloride और सैंड यानी कि रेत। इनको कैसे अलग करना है, separate करना है, ये आपको बताना है। तो चलिए देखते हैं इसका answer. When a magnet is moved in the mixture, iron fillings attracted to the magnet and get separated. तो इसका मतलब है वेन यानी कि जब एक मैग्नेट को, यानी कि मैग्नेट क्या होता है, चुंबक होता है, जब एक चुंबक को आप मूव करते हो इस मिक्सचर के अंदर, ओके, तो क्या होता है, जो iron fillings है, जो लोहे का चूरा है, वो अट्रैक्ट होता है, चिपक जाता है उस मैग्नेट से, और इस तरीके से जो ये iron fillings है वो separate यानी कि अलग हो जाती है। इतना क्लियर है। और स्टूडेंट्स, मैंने आपको पिछले वीडियोस में ये बताया था वैसे भी कि जहां भी आपको आयरन या iron fillings दिखे तो वहां पे सबसे पहले मैग्नेट डालना, जिससे कि वो iron fillings अलग हो जाए। क्लियर है। तो कुल मिला के इस मिक्सचर में आप मैग्नेट को मूव करेंगे, चलाएंगे तो iron fillings जो है वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगी, उससे चिपक जाएगा और वो अलग हो जाएगा। We are left with the ammonium chloride and sand. अब हमारे पास लेफ्ट यानी कि जो बचा है वो क्या है, ammonium chloride और फिर सैंड यानी कि रेत, क्योंकि iron fillings को हमने अलग कर ली, राइट। तो अब जो हमारे पास बचा है वो है ammonium chloride और सैंड। क्लियर है। Ammonium chloride sublimes on heating whereas sand does not sublime. तो यहां लिखा है जो ammonium chloride है ये सबलाइम हो जाता है। तो सबलाइम क्या होता है स्टूडेंट्स, ये हमने आपको पिछले वीडियोस में पढ़ा चुके हैं कि कोई ऐसा सब्सटेंस जो कि सॉलिड से सीधा गैस में चेंज हो जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं सबलाइम सब्सटेंस। जैसे कि कपूर था, राइट, कि कपूर सॉलिड होता है और जैसे हम उसको जलाते हैं तो वो गैस बन जाता है। तो ऐसे ही कपूर के जैसे एक ammonium chloride चीज होती है जो कि सबलाइम हो जाती है, यानी कि सॉलिड से गैस में चेंज हो जाती है जब हम उसको हीट करते हैं, हीट यानी कि गर्म करते हैं। वेयर एज यानी कि जबकि जो सैंड है यानी कि जो रेत है वो सबलाइम नहीं होती है, सैंड कभी भी गैस में चेंज नहीं होती है स्टूडेंट्स, राइट। तो वही लिखा है कि जो ammonium chloride है वो गर्म करने पे सबलाइम हो जाता है, लेकिन जो रेत है वो सबलाइम नहीं होती है।
So ammonium chloride is separated from sand by the process of sublimation. तो यहाँ बोल रहा है इस तरीके से जो ammonium chloride है वो separate हो जाता है, अलग हो जाता है किससे, रेत से, सैंड से, इस प्रोसेस से जो कि सब्लिमेशन बोलते हैं। ओके, सब्लिमेशन जो कि सॉलिड से गैस में चेंज होती है उसको हम बोलते हैं सब्लिमेशन। तो सब्लिमेशन प्रोसेस से रेत से ammonium chloride जो है वो separate हो जाता है। तो इस तरीके से iron fillings, ammonium chloride और सैंड को अलग किया जा सकता है। एक बार मैं आपको रिवीजन करवा दूं कि जो iron fillings थे वो मैग्नेट से अलग हो गए थे और ammonium chloride के लिए हमने उसको सबलाइम किए थे, यानी कि गर्म किए थे, तो वो सबलाइम हो गया था, यानी कि गैस में चेंज हो गया था, तो ये भी अलग हो गया और बच गया क्या, सैंड यानी कि रेत। तो इस तरीके से आप इनको अलग कर सकते हैं स्टूडेंट्स। आई होप स्टूडेंट्स आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।